युगो युगो से चल रहा है में, ग्रहे नक्षत्रों का सम है खेव म्रमार में ग्रहे रोज बदलते हैं अपनी चार, आए जाते हैं आज कौन सी राशी हो की माला माल जै शनी दे प्रियभक्त करों, मैं स्वामी राज रशी, शनी पीठ मंदिर, इस्ट पटे लगर, नई दिल्ली से आज आपके समख्ष रस्तोत हूँ दस वर्ष की आयू से ही मैं अपने पूज में पिता श्री, गुरु रजीश रिशी ची के निरदेशन में ऐस्टोलोजी, नियुम्रोलोजी एवं दन गंतों का अध्यान कर रहा हूँ तो क्या कहते हैं आपके सतारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, ये सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज कराशी आज 6 जनवरी 2020 दिन सोंवार, पॉश मास का शुकल पक्ष चल रहा है, और आज एका देशी तिथी मद्धेरातरी 3 बच के 8 मिनट तक रहेगी, और उसके पश्चाद 2 दशी तिथी लग जाएगी आज अभी जीत मूरत दुपेर 12 बच के 5 मिनट से लेकर 12 बच के 45 मिनट तक रहेगा, इस दौरान किसी भी शुपकारे की शुरुआत करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी आज राहुकाल सुबह 8 बच के 32 मिनट से लेकर 9 बच के 50 मिनट तक रहेगा, इस दौरान किसी भी शुपकारे को करने से आप सभी लोग परहेश करें जिन भी भगड़ों ने हमारे इस चानल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेना अनुनोद है, हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे हर लेटेस वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो उन तक सबसे पहले पहुंच सकते हमारी इस वीडियो को लाइक करेंगे, उसको शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे तो चलिए आप जानते हैं कि मी यानि कि 25 जाशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा वीतेगा आज पैसे कमाने की एक अच्छी ओपोर्चनिटी आपको प्रात हो सकती है जिसको आपको हाद से नहीं निकलने देना चाहिए और से उच विजाकर उसमें अपने समय और धनता निमेश्ट करना चाहिए आज आपके भाईयों का साथ ही आपकी सफलता का राज बन सकता है और आपके लिए खिस्मत के दरवाजे खोड़ सकता है इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है एक्जान में अच्छे नंबर नहीं आ पा रहे है या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है या नौकरी तो मिल गई है पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा है इंकम से ज़्यादर खर्चा हो जाता है ट्रांस्फर हो रहे हैं शादी नहीं हो पा रही है या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है आपका जो व्यापार है उसमे ब्रिद्दी नहीं आप आ रहे हैं आपके पर धंगी कमी बनी लेती है यह आपका स्वास अच्छा नहीं रहता आप हर समय बेमार लेते हैं यह आपके बच्छे बेमार लेते हैं या अन्य ऐसी किसी भी समस्या से आप तीड़े ते। आपने भाई के साथ मिलकर आप जो भी कारे करेंगे उसमें आपको सफ़स्दा प्राइब राक्त होगी आज वैप प्लेस पर आको एक शांथ वातावरां मिलेगा जिसमें आप एक आज आप में दूसरों की मदद करने की तीवर इच्छा उत्पन होगी और जो भी आज आपसे मदद मांगेगा उसे आप मनना नहीं कर पाएंगे और आज आपकी सहाइता से उस व्यक्ति का भला हो जाएगा आज लाल रुमाल अपने पासकना आपके लिए अत्यंद शुब होगा आज काले कुत्ते को बोजन कराना आपके लिए अत्यंद शुब कारी होगा मीम्ला श्रीवानो, अगर आप अपने प्रेंट संबंदों में प्रेमी प्रेमिका के पीछ में किसी भी प्रकार की दिक्कतों का सामना कर रहे हैं, तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध, प्राण पतिषित, मूती की अंगूटी अवश्य ही धानन करनी चाते। यदि आप स्वयम गुरु रज्वी शिशी जी द्वारा अभिमंत्रत अंगूटियों को प्राफ्ट करना चाहते हैं, तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिवे नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं, किसी भी रजनों की अंगूठी को खरीदने से पूर्फ, आपको अपनी कुंटल का अध्यर किसी योग के अस्ट्रोलाजर द्वारा अवश्य ही करवा लिना चाहिए, और यदि आप हम से जोतिश परामर्ष लेना चाहते हैं, तो आप हमें संपर कर सकते हैं, प्रिय भक्रणों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, भोचमत्कारी उपाय, जिसे करने से आप बड़ी ही सरलता से अपना भाग के चमका सकते हैं, और आज इस उपाय को करने से निश्यत तोर पर आपका जो बुरा भाग गया है, जो आपका दूर भाग गया है, वो आपसे दूर भाग जाएगा, इस उपाय को करने के लिए आप प्रातर कार उठकर पवित्र हो जा जो कि आठा जूटा नहों उस आठे को लें और उसकी गोलिया बनाएं। उसके पश्चात किसी तलाब या झील्म किनारे जाकर मचलियों को उस आठे की गोली को खिलाएं। यह उपाएं शद्धा पूर्वा करने से निश्चत तौर पर आपकी किस्मत जल से जल चमक उठेगी। आज का आपका राशी पर देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ। मेरे नाम संगीता सिंह है। कहा रेक्टवा दिल्ली शास्त्री नगर कुरुजी ने मुझे बताया था रिंग्स के लिए। मैंने तीन साल पहले वो रिंग्स बनवाई थी। तो उसका मुझे अच्छा एफेक्ट हुआ था एक महीने बाद मुझे असरदिग्ग्या था। उस टाइम पर मैं थोड़ा नहीं कहूंगी बहुत जाद ही प्रवलम में थी। लेकिन उसके बाद एक तेड़ साल मैंने बहुत अच्छा टाइम देखा। जब मैं आई थी यहां पर तो करजा था मेरे अपर। लेकिन उसके बाद मैंने एक देड़ साल में जब जो रिंग्स बनवाई थी गुरूजी के तुरूप तो उसका अच्छा एफेक्ट हुआ था। करजा भी उतरा। प्लस उस टाइम पर मैं गुरूजी से यह पूछना आई थी के गुरूजी मेरा मकान कभी होगा अपना। अभी मैं अपना मकान खरीद लिया है मैंने कई जगा जाकर देखा ऐसे लेकिन मुझे कई विश्वास नहीं वा। यहाँ पर गया कि धोका नहीं लगा सबसे बड़ी चीज़ों रिशूट नहीं है। हमारे वेदों, फुराणों, धर्म ग्रन्थों और योत्य शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जान्थे के लिए हमारे द्वारा बनाई गहीं और वीडियोज को यहाँ पर क्लिक करके आप देख दिरें।